नमस्कार साथियों, जय भीम। <clears throat> AmbedkarNama के पंद्रहवें एपिसोड में आप सबका स्वागत है। साथियों, आज हम बात करेंगे, पिछले एपिसोड में हमने बात किया था कि 1930 की घटना चल रही है, क्रोनोलॉजी याद रखिएगा, क्रोनोलॉजी आजकल बहुत चर्चा में है, कि अंबेडकर साहब ने अपने माइनॉरिटीज़ कमेटी को जो रिकमेंडेशन दिया था, जिसकी अध्यक्षता खुद प्रधानमंत्री कर रहे थे इंग्लैंड के रैमसे मैकडोनाल्ड, उस समय तक की चर्चा हमने कर ली। अब उससे आगे, अब ज्वाइंट मेमोरेंडम डिप्रेस क्लासेस की ओर से, मुस्लिम कम्युनिटी की ओर से, इंडियन क्रिश्चियन की ओर से, एंग्लो इंडियन एंड यूरोपियन की ओर से, सब लोगों की ओर से एक ज्वाइंट मेमोरेंडम गया। इस मेमोरेंडम के दो पार्ट हैं, एक तो सबकी जो जिसमें साझा सहमति बनी वो, और कुछ कुछ डिमांड्स जो हैं उनके अलग अलग भी थे। तो आज हम इसी मुद्दे पे चर्चा करेंगे। तो ये याद रखने की ज़रूरत है, यहाँ मैं बार बार ये कहता हूँ कि जो लोग कहते हैं संविधान कट पेस्ट है, उनको ये प्रोसीडिंग्स पढ़ने की ज़रूरत है, ये कैसे संविधान का एवोल्यूशन हो रहा था। तो उसकी प्रमुख मांगे जो हैं वो आ, मैं आपके सामने जो मेमोरेंडम में दिया गया था वो आपके सामने रखना चाहता हूँ। जो पहला सबसे इम्पॉर्टेंट है कि सार्वजनिक नौकरियों, कार्यालयों, पद प्रतिष्ठा, नागरिक अधिकार के उपयोग, सिविल राइट्स के उपयोग में जन्म, धर्म, जाति या समुदाय के आधार पर भेदभाव नहीं हो, ये पहला है। जो दूसरा है कि संविधान में सुरक्षा का प्रावधान हो, ऐसी सुरक्षा का कि जिससे कि किसी विधानमंडल में किसी समुदाय के विरुद्ध कानून बनाने पे रोक लगे, लगाम लगे, उसको रोका जा सके। तीसरा, और ये सब बहुत गंभीर बातें हैं, तीसरा, पूर्ण धार्मिक स्वतंत्रता, अर्थात पूजा अर्चना, पूजा पाठ, आस्था, संगठन बनाने और शिक्षा का, अपने धर्म के हिसाब से शिक्षा का प्रचार करने की स्वतंत्रता हो। तो व्यक्तिगत जीवन में आप जो कुछ रहें, इसके कहने का मतलब है, लेकिन अगर लोग मानने वाले हैं तो उनको अपने हिसाब से धर्म आस्था मानने की उनको रिलीजियस फ्रीडम होनी चाहिए। इसके साथ साथ वो कहते हैं कि लिखा हुआ है कि धार्मिक आस्था बदलने से, सिर्फ धर्म बदलने से, धार्मिक आस्था बदलने से किसी व्यक्ति के नागरिक अधिकार सुविधाएं समाप्त नहीं की जा सकती। कि कितना ये विजन की बात है कि 1956 में जाकर वो बौद्ध बनते हैं, लेकिन उन, उनको ये बात पता था कि सिर्फ धर्म बदलने से जाति नहीं बदल जाती। तो इसलिए उन्होंने कहा कि अगर कोई अपना धर्म बदल लेता है तो उसके आधार पे जो उनके अधिकार हैं वो अधिकार नहीं खत्म होने चाहिए। चौथा, अपने संसाधनों से चैरिटेबल ट्रस्ट, धार्मिक सामाजिक संस्थान, स्कूल, शैक्षणिक संस्थान खोलने का अधिकार हो और धर्म की, धर्म का प्रचार करने की स्वतंत्रता हो। आज जिस तरीके से इंटॉलरेंस बढ़ा है समाज में, मुझे लगता है कि ये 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 ज्वाइंट मेमोरेंडम फिर से पढ़े जाने की ज़रूरत है। संविधान में आगे कहते हैं कि संविधान में धर्म, संस्कृति, पर्सनल लॉ की सुरक्षा का कानून हो तथा शिक्षा, भाषा, चैरिटेबल संस्थान चलाने और राज्य से उसको विधिवत ग्रांट इन एड, आर्थिक सहयोग देने का प्रावधान हो। आगे छठा, केंद्र और प्रांतों में कैबिनेट का गठन हो। केंद्र और प्रांत में कैबिनेट का गठन हो और मुस्लिम समुदाय के साथ साथ अन्य अल्पसंख्यक समुदायों को भी प्रतिनिधित्व मिले। यह है छठा नंबर। सातवां पॉइंट, अल्पसंख्यक समुदाय की रक्षा तथा विकास के लिए केंद्र तथा प्रांतों में एक सेपरेट डिपार्टमेंट बने, एक अलग मंत्रालय का गठन हो। ये उनका सातवां पॉइंट है। जो आठवां है वो, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो पृथक निर्वाचन क्षेत्र से जुड़ा हुआ है। वो कहते हैं, उसमें लिखा है कि अब तक जो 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 प्रोसेस था, जो प्रक्रिया थी, उसके हिसाब से लोग विधानमंडलों में चुनकर आते थे या नॉमिनेट होकर आते थे, लेकिन अब कह रहे हैं कि मुस्लिम समुदाय को 10 साल के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र दिया जाए। 10 साल के लिए उनको पृथक निर्वाचन क्षेत्र हो। और ख़ास तौर से बंगाल और पंजाब की बात वो कर रहे हैं कि वो <clears throat> ये केंद्र पे भी लागू हो और 10 साल के बाद उनको ये आज़ादी हो कि क्या वो ज्वाइंट इलेक्टोरेट में जाना चाहते हैं या फिर ज्वाइंट इलेक्टोरेट के साथ रिजर्वेशन, पृथक निर्वाचन सॉरी संयुक्त निर्वाचन क्षेत्र के साथ आरक्षण के साथ जाना, ये मुस्लिम समुदाय को इसकी स्वतंत्रता दी जानी चाहिए। जहां तक अस्पृश्यों का सवाल है, ये कंडीशन 20 वर्ष के लिए बढ़ाया जाता है कि 20 वर्ष के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट हो, चुनाव जो पृथक निर्वाचन क्षेत्र 20 वर्षों के लिए हो और 20 वर्ष के बाद ये अस्पृश्यों को अधिकार हो कि वो किस ऑप्शन को तलाश करना चाहते हैं, ज्वाइंट में रहना चाहते हैं या सेपरेट में जाना चाहते हैं। लेकिन ज्वाइंट में तब तक वो नहीं का प्रावधान तब तक ना किया जाए जब तक कि वयस्क मताधिकार लोगों को न मिल जाए। इंपॉर्टेंट बात है कि जब तक वयस्क मताधिकार न मिले, अर्थात और जैसे 18 साल के ऊपर जितने लोग सब वोट करेंगे या जो भी एज के हिसाब से, उसमें धर्म, उसमें उसमें पैसे और व्यवसाय और ज़मीन का कंडीशन ना हो, एडल्ट यूनिवर्सल फ्रेंचाइजेस कि जब हो तभी उनको ज्वाइंट इलेक्टोरेट में जाने के लिए उनके पास विकल्प हो, वो डिसाइड, उनका कंसेंट जरूरी है। जो अगला पॉइंट है, नाइन्थ पॉइंट है, वो कहते हैं कि केंद्र और प्रांत के स्तर पर, केंद्र और प्रांत के स्तर पर सिविल सर्विसेज का गठन हो, लोक सेवा आयोग, पब्लिक सर्विस कमीशन का गठन हो और इन सेवाओं में सभी समुदायों का उचित प्रतिनिधित्व हो। ये यहाँ नोट कीजिएगा कि ये आरक्षण की बात यहाँ नहीं कर रहे हैं, ये रिजर्वेशन की बात नहीं हो रही, बात हो रही है कि भारत एक मल्टी रिलीजियस, मल्टी कल्चरल, विभिन्न जाति समुदायों का देश है, तो ऐसा प्रावधान बने कि जिसमें सबको रिप्रेजेंटेशन एग्जीक्यूटिव में और लेजिस्लेचर में सबको रिप्रेजेंटेशन मिले, ये महत्वपूर्ण बात है। तो ये ये कुछ खास बातें हैं जिसपे एक साझा सहमति बनी। इसके बाद कुछ कुछ पॉइंट्स जो है special claims of Muslims, special claims of depress classes, इसी तरीके से सबके कुछ कुछ खास क्लेम्स भी थे, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। First, special claims of Muslims, इसमें तीन बिंदु हैं। पहला बिंदु कि गवर्नर द्वारा शासित अन्य प्रांत की तरह जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर है, जो जो उत्तर पश्चिमी जो प्रांत है, उसको गवर्नर शासित बनाया जाए और साथ साथ उसके सीमा के सुरक्षा का प्रबंध किया जाए, ये पहला है। और इसके साथ ही इसके विधानमंडल में 10% से ज़्यादा लोग नॉमिनेट नहीं हो। जो दूसरा पॉइंट है वो कहते हैं कि सिंध को बॉम्बे प्रांत से अलग किया जाए और इसको गवर्नर शासित प्रांत में लिया जाए, सिंध को बॉम्बे प्रांत से अलग कर दिया जाए। तीसरा पॉइंट है कि विधानमंडल में, केंद्रीय विधानमंडल में, सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में मुसलमानों का एक तिहाई प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व रिप्रेजेंटेशन हो। ये तीन इंपॉर्टेंट एक स्पेशल उनका डिमांड था। इसी तरीके से जो डिप्रेस क्लास को, जिसको अंबेडकर रिप्रेजेंट कर रहे थे, उनके भी कुछ स्पेशल क्लेम्स थे। वो क्लेम्स क्या थे? पहला, अस्पृश्य अस्पृश्यता के आधार पर नागरिक अधिकार में बाधक किसी भी परंपरागत कानून, किसी भी परंपरा का निषेध हो, उसको इलीगल घोषित किया जाए। कि अगर तालाब से पानी पीने का अधिकार ये परंपराओं में आता है कि आपको रोक दिया जाएगा, मंदिर नहीं जाने दिया जाएगा, तो इस सब को जो है ना एक ऑफेंस माना जाए, इनसे ऐसे प्रावधानों को रोकने का कानून बने। दूसरा, पब्लिक सर्विस, पुलिस और सेना में भर्ती के लिए थोड़ा सा लीनियंट व्यू रखा जाए, थोड़ा सा उदार व्यवहार हो डिप्रेस क्लास के प्रति। तीसरी बात, पंजाब के डिप्रेस्ड क्लासेस के लोगों को, पंजाब के डिप्रेस्ड क्लासेस के लोगों को पंजाब लैंड एलियनेशन एक्ट का लाभ मिले, पंजाब लैंड एलियनेशन एक्ट का लाभ मिले। चौथा, किसी भी अधिकारी द्वारा भेदभाव की स्थिति में, ये जानते थे कि जब पिछला एपिसोड आप देखेंगे उसमें मैंने चर्चा की थी कैसे सामाजिक और आर्थिक बहिष्कार सबसे बड़ा हथियार होता है अस्पृश्यों के खिलाफ। तो किसी अधिकारी के भेदभाव की स्थिति में प्रांत के गवर्नर या गवर्नर जनरल के पास अपील करने का अधिकार हो कि लोग अपील वहां कर सकते हैं। पांचवा जो पॉइंट है कि कहते हैं कि एनेक्चर में दिए गए आंकड़ों के हिसाब से प्रतिनिधित्व मिले। आंकड़ा आपको मिलेगा कहाँ? 97 98 पेज पे एनेक्चर मिलेगा, वॉल्यूम थर्ड पार्ट वन 97 98 पेज पे उठाकर देखिए। इसी तरीके से special claims of Anglo Indians community, ये कहते हैं कि सार्वजनिक नौकरियों में विशेष ध्यान दिया जाए, सार्वजनिक नौकरियों में विशेष ध्यान दिया जाए। दूसरा, अपने अर्थात यूरोपियन शैक्षणिक संस्थान चलाने का अधिकार हो बशर्त लेकिन यह यह संस्थान केंद्रीय मंत्री के नियंत्रण में रहे। तीसरा, समान न्यायिक अधिकार हो। आजकल ये बहुत चर्चा में है सी एन आर सी को लेकर। वो कहते हैं कि कोई कंडीशन नहीं लगना चाहिए कि अपना लेजिटिमेसी प्रूव कीजिए या अपना जो खानदान प्रूव कीजिए, डिसेंट कहाँ से आए हैं, वंश क्या है ये प्रूव कीजिए। इसको किए बगैर समान न्यायिक अधिकार हो और उस पर जो अगर क्रिमिनल ट्रायल चले तो या तो भारतीय ज्यूरी में चले या यूरोपियन ज्यूरी में चले। ये ये तीन बातें हैं। अब special claims of European community, इनके दो इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। पहला कि उद्योग और व्यवसायों में भारतीयों की तरह, भारतीयों के समान ही अधिकार और सुविधा उनको मिले, इसमें यूरोपियन और भारतीय के बीच भेदभाव न किया जाए। दूसरा कि आपराधिक मामलों में ट्रायल में वर्तमान कानून की निरंतर निरंतरता रहे, निरंतरता रहे और बगैर गवर्नर जनरल की पूर्व सहमति के, पूर्व अनुमति के उनके लिए बनाए गए कानून में संशोधन नहीं हो। ये कुछ प्रमुख बातें हैं साथियों जो ज्वाइंट मेमोरेंडम दिया गया था। इसमें जो सिग्नेटरी हैं, पहला जो मुस्लिम को प्रतिनिधित्व कर रहे थे वो थे आगा खान, दूसरा Ambedkar depress, doctor Ambedkar depress classes को रिप्रेजेंट कर रहे थे, राय बहादुर सेल्वम भारतीय ईसाई को रिप्रेजेंट कर रहे थे, सर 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 हेनरी गिडन वो एंग्लो इंडियन को रिप्रेजेंट कर रहे थे, सर हार्वर्ड कार यूरोपियन समुदाय को रिप्रेजेंट कर रहे थे। साथियों ये सारा डिटेल्स आपको वॉल्यूम सत्रह पार्ट वन में मिलेगा। आप चले जाएं वहाँ पे नब्बे पेज के पंचानवे पेज के बाद उठाएंगे, ये सारा आपको प्रोसीडिंग वहाँ पे मिल जाएगा। तो इसको चेक कीजिए और अगर ज़्यादा पढ़ना चाहते हैं तो उसको उसको जाकर उस सोर्स को, जो प्राइमरी सोर्स है, प्राथमिक स्रोत है, उसको देखिए। साथियों ये पंद्रहवां एपिसोड है और काफ़ी प्रतिक्रिया मिल रही है। यदि एपिसोड अच्छा लगे आपको और लगे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सुनना चाहिए तो इसको शेयर करना, इसको लाइक करना, कमेंट करना, एनालिसिस करना न भूलें और साथ में वो बेल दबा दें जो घंटी आता है, उससे आपको हर आने वाले वीडियो की सूचना मिलती रहेगी। शुक्रिया साथियों, अगली बार जब मिलेंगे तब बात करेंगे कि सप्लीमेंट्री इस इस जो मेमोरेंडम के बाद एक सप्लीमेंट्री मेमोरेंडम दिया गया था, उस मेमोरेंडम में क्या था, इस पर चर्चा के लिए एपिसोड 16 देखना ना भूलें। शुक्रिया साथियों, जय भीम।
साथियों, आंबेडकरवादी पत्रकारिता करने वाले नेशनल बहुजन मीडिया को स्थापित करने में द शूद्रा की आर्थिक मदद करें। आप सीधे हमारे अकाउंट नंबर में मदद भेज सकते हैं। Beneficiary Name है द शूद्रा, अकाउंट नंबर है triple two triple three double zero nine four six eight nine three five seven. I F S C code है R A T N zero V double A P I S. ध्यान दीजिए, I F S C code में आर ए टी एन के बाद जीरो है, ओ नहीं। बैंक का नाम है RBL और ब्रांच है Mumbai. आप हमें eight five nine five seven nine four two two four eight Paytm पर यूपीआई के जरिए भी अमाउंट ट्रांसफर कर सकते हैं। पेटीएम, गूगल पे और फोन पे के लिए हमारा एक ही नंबर है eight five nine five seven nine four two two four. जय भीम, जय भारत।